Hello friends, welcome back to my channel Art Factory PD. Friends, आज मैं जॉर्जेट पर आप सभी के लिए Fabric painting लेकर आई हूँ। बिल्कुल पर्ल वाइट जॉर्जेट का fabric है और उस पर बहुत खूबसूरत सी Fabric painting की गई है। सो, ये Fabric painting कैसे की गई है, क्या-क्या तरीका इसमें इस्तेमाल किया है, मैं पहले बता चुकी हूँ, लेकिन इस पर कुछ अलग तरीके से है क्योंकि कलर्ड fabric पर करते हैं हम तो उसमें ज़्यादा डर नहीं होता, लेकिन अगर हम वहीं वाइट fabric पर करते हैं तो कहीं ना कहीं हमें भी ये गड़बड़ का रहता है कि कहीं थोड़ा सा भी गलत हो गया तो वो अलग से हाईलाइट होगा। और मुझे एक व्यूअर ने कहा भी था कि उन्हें जॉर्जेट पर जो है ना painting सीखनी है, उन्हीं के कहने पर स्पेशली gorget fabric पर मैं लेकर आई हूँ वीडियो। तो पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और साथ ही साथ वीडियो को बहुत सारा शेयर कीजिए। और जो भी आपको कहना है, पूछना है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर पूछिएगा। और वीडियो कैसी लगी और ये kurti कैसी लगी ये भी मुझे बताइएगा। फॉर सेल है फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसको बाय कर सकते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपको भी चाहिए तो।
सो फ्रेंड्स, जॉर्जेट की kurti पर वर्क जो हम करेंगे वो थोड़ा सा अलग होगा। सो सबसे पहले मैं वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ और आपको pallate में बहुत सारा कलर लगा हुआ दिख रहा होगा। ये कलर हम नहीं यूज़ करने वाले हैं अभी, तो मैं इसमें यूज़ करूँगी sap green colour, black colour, maroon colour और साथ में वाइट कलर। सो ये ये कलर्स मैं आज यूज़ करूँगी। अब ये देखिए, मैंने यहाँ पर ड्राइंग नहीं की हुई है और मैं ये जो स्टेम्स हैं ब्रश की हेल्प से ही बना रही हूँ, राउंड ब्रश में यूज़ कर रही हूँ और मेरी इमेजिनेशन है जिससे मैं जो है ना ये वर्क कर रही हूँ। आप सभी को पता है कि मैं ट्रेसिंग पर और ड्राइंग पर ज़्यादा विश्वास नहीं करती हूँ, मैं मेरे आर्ट पर और मेरी इमेजिनेशन पर ज़्यादा बिलीव करती हूँ। तो देखिए, इस तरह से फ्री हैंड ही लीव्स मैं बना रही हूँ। थोड़े से बड़े-बड़े लीफ बनाएंगे क्योंकि जो ये पैटर्न है मैंने चूज़ किया है इस kurti पर करने के लिए, ये थोड़ा सा बड़ा-बड़ा ही है। और फ्रेंड्स, ये kurti भी फॉर सेल है, अभी इनकम्प्लीट है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके पास पहले आ रही है, अभी ये kurti कंप्लीट नहीं हुई है। इसका जो कंप्लीट होने के बाद व्यू है मैं आपको कम्युनिटी, कम्युनिटी सेक्शन में ना पोस्ट करके ज़रूर दूंगी, आप लोग देखिएगा और मुझे बताइएगा कैसे लगी।
तो जो लीफ है ना, इनमें थोड़ी सी डार्कनेस हम देंगे ब्लैक कलर से, मरून कलर से भी मैं इसमें थोड़ी सी डार्कनेस दूंगी, लेकिन उसको यूज़ करेंगे थोड़ा सा ड्राई होने के बाद। सो एक ये जो कलर है, अब आप देखिए जहाँ पानी मेरा जो ब्लैक कलर है ऑलरेडी उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स था, तो आप देख रहे हैं वो किस तरह से स्प्रेड हो रहा है। बस यही चीज़ें हैं कि अगर हम आ, कलर में पानी मिक्स करेंगे और फिर जॉर्जेट के किसी fabric पर वर्क करेंगे ना, तो वो स्मज होने का बहुत ज़्यादा ख़तरा रह जाता है। सो हमें ना इसमें मीडियम मिक्स करना है। मीडियम की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक होती है, तो वो आपकी जो है ना कलर की कंसिस्टेंसी उसको मैच कर लेता है। सो उससे बहुत अच्छा सा इसका लुक आता है। तो अब देखिए ये मरून कलर मैंने थोड़ा थोड़ा सा एजेस पर जो है ना अप्लाई किया है, जो रोज़ बनाने वाली हूँ इस पर, और रोज़ के जो लीफ हैं उनमें हल्का सा मरून कलर का टच होता है, वही मैंने यहाँ पर भी दिया है। और मुझे इस तरह के लीफ पर्सनली बहुत पसंद है। वाइट kurti है तो इस पर तो रोज़ बहुत ज़्यादा खिलने वाले हैं। वो रोज़ मैं कैसे बनाऊंगी वो तो आप देखेंगे वीडियो के लास्ट में। सो अभी तो मैं लीफ बना रही हूँ। सबसे पहले बेस हमारा यही होता है कि हमारे लीफ है वो कहाँ कहाँ आने वाले हैं, कैसे कैसे उसकी प्लेसमेंट होगी। हाँ फ्रेंड्स, एक बात और, प्लेसमेंट का हमेशा ध्यान रखिएगा, क्योंकि प्लेसमेंट से ही हमारा जो वर्क है ना उसका जो रिज़ल्ट है वो हमें मन मुताबिक मिलता है। जब हम प्लेसमेंट अच्छे से कर लेते हैं ना, तो हमें ये पता रहता है कि हमें इतने स्पेस में वर्क करना है, इतने स्पेस में हमें उसमें फ्लावर बनाना है, इतने में लीफ बनाना है या फिर कुछ और बनाना है। तो देखिए जो हमें डेप्थ है वो दोनों कलर से दे रही हूँ मैं, जहाँ मरून और ब्लैक दोनों कलर को लेकर, और साथ में मेरा सैप ग्रीन कलर है। सो जो लीफ हैं उनको हम शेडिंग दे रहे हैं थोड़ा सा अलग तरीके से, क्योंकि कलर हमने पतला किया है। और जॉर्जेट पर ना हम थिक कलर यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो अगर स्टिक नहीं हुआ तो वो बिल्कुल पपड़ी के जैसे निकलना शुरू हो जाएगा और वो फिर लुक बहुत ज़्यादा ख़राब कर देगा। सो यही कुछ चीज़ें हैं। आप देखिए ब्लैक कलर तो मेरा बहुत पतला हो गया था, मैंने किसी क्लास के लिए उसको थोड़ा सा पतला करके रखा था लीफ जो बनाए मैंने। अब ये देखिए लीफ बनाने के बाद kurti का लुक देखिए आप कितना खूबसूरत है। सारे लीफ कंप्लीट हो गए हैं और जो जो जगह मैंने छोड़ी हुई है यहाँ मैं फ्लावर बनाने वाली हूँ। सो इस तरह से जो है ना एक काम हमारा कंप्लीट होता है। अब बारी है लीफ के साथ साथ रोजेज़ बनाने की। Maroon colour, chrome yellow colour, white colour मैं यूज़ कर रही हूँ। और ये देखिए वाइट कलर को हमने बेस दिया है ऊपर से नीचे की तरफ, और नीचे से ऊपर बेस देंगे हम मरून कलर से।
मैं चाहती तो यहाँ पर मैं, मैं पिंक कलर या भी ले सकती थी, लेकिन मरून कलर से ना जो शेड है वाइट के साथ मिक्स होने के बाद वो बहुत अच्छी सी नेचुरल सी शेड बनकर निकलती है और वो बहुत प्यारी सी लगती है। और जो येलो टच है ये हल्का हल्का सा हमारी पेटल्स में होता है, फ्रेश फ्लावर्स जो होते हैं उनमें, तो मैं ज़्यादा येलो कलर यूज़ नहीं करूँगी, बिल्कुल बिल्कुल माइनर सा थोड़ा थोड़ा सा येलो कलर एजेस के आसपास मैं यूज़ करने वाली हूँ। सो ये देखिए इस तरह से जो है ना हमारा वाइट कलर हम स्प्रेड करेंगे एंड then हम करेंगे इसमें जो नीचे से ऊपर की तरफ, यानी कि इनर पार्ट जो है पेटल की उससे बाहर की तरफ करेंगे हम जो हमारा मरून कलर है वो। डार्क शेड जो भी आपकी होगी वो इनर से आउटर की तरफ होगी और लाइट शेड आउटर से इनर की तरफ होगी। और मर्ज करने के लिए ख़राब ब्रश का यूज़ कर रही हूँ मैं, ये आपको मैं पहले भी हर वीडियो में बताती रहती हूँ। तो देखिए ये जो थोड़ी सी बड़ी पेटल्स है वहाँ थोड़ा थोड़ा ज़्यादा येलो भी चल सकता है और जो डार्क कलर है उसकी जो डेप्थ है वो भी हमें इसी तरह से मैनेज करनी है, क्योंकि देखिए अब ब्रश रफ़ है तो उससे स्ट्रोक्स भी शो हो रहे हैं और ये स्ट्रोक्स बहुत प्यारे लग रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि उससे जो उसके ब्रिसल्स हैं वो सब अलग-अलग हो जाते हैं, तो उससे जो स्ट्रोक्स हैं ना वो नेचुरली बन जाते हैं। जो हम सिंगल स्ट्रोक पेंटिंग से लेते हैं वो स्ट्रोक हमें नेचुरली मिल जाते हैं और बहुत अच्छे से मर्जिंग भी हो जाती है। तो आप देख रहे हैं शेड कितनी अच्छी बनकर आती है जब हम मरून कलर को वाइट के साथ और येलो के साथ मिक्स कर रहे हैं। बहुत प्यारे प्यारे इससे ये फ्लावर लग रहे हैं फ्रेंड्स। जब ये kurti कंप्लीट होगी तो मैं आप सभी के साथ ज़रूर से ज़रूर इसकी या तो शॉर्ट वीडियो या फिर कम्युनिटी में पोस्ट करने वाली हूँ। तो चैनल पर ना आप बने रहिएगा इसका कंप्लीट लुक देखने के लिए कैसी लगी। ये भी फोर सेल है, आप में से किसी को अगर चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं। कम्युनिटी सेक्शन में ना आप मुझे kurti की जो पिक होगी उसके नीचे बता दीजिएगा या फिर वीडियो के नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। सो मैं आपको फिर अपना कांटेक्ट दे दूँगी, आप वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से पैटल्स बर पैटल्स आप बनाए जाइए। और देखिए रोज़ बनाने का ये भी एक बहुत अच्छा सा तरीका है। एक बार सेंटर में एक पैटल बनाने के बाद हम जो है ना पैटल्स उसकी फिर आसपास बनाते जाते हैं, क्योंकि सबको पता है रोज़ में परत दर परत बहुत सारी पैटल्स होती है। और देखिए ये जो है ये है फोल्डिंग इफ़ेक्ट, ये फोल्डिंग इफ़ेक्ट यहाँ पर दिया है हमने और उसको बाद में हम और भी ज़्यादा डार्क करेंगे वाइट कलर से। सो ये देखिए बहुत अच्छे से जो है ना वर्क हो रहा है। अब तो मैं मेरी ख़राब ब्रश है उसी से ही सारा फ्लावर बना रही हूँ, राउंड ब्रश का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि इससे बहुत जल्दी बनता है और बहुत टाइम सेव हो जाता है। सो, अभी ये देखिए कितना जो है ना सिर्फ हमें पेटल्स ही बनानी है और अगर आप इस तरह से प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह के रोज़ेज़ आप नेचुरली ही खुद से ही बना सकते हैं। सो, बहुत इजी है, कोई ख़ास मुश्किल नहीं है फ्रेंड्स। लेकिन जॉर्जेट पर वर्क करने का सबसे मेन तरीका यही है कि हम जो कलर है उसमें पानी ना ऐड करके मीडियम ऐड करेंगे। और एक तरीका और मैं बता देती हूँ, वो मैं इसमें शूट करना भूल गई वीडियो में, सो मैं किसी और दिन आपको उसकी ज़रूर से ज़रूर क्लिप बनाकर शेयर करूँगी। हम जो वर्क करते हैं, हम किसी भी पेटल में या किसी लीफ में कलर कलर करते हैं तो पहले उस एरिया पर मीडियम अप्लाई कर लीजिए, डायरेक्ट मीडियम अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद आपको कलर में कुछ भी ऐड नहीं करना है, ना ही मीडियम और ना ही water. और उसके बाद आप उसके ऊपर से कलर कीजिएगा तो वो कलर भी पतला ही रहता है fabric पर, जो है ना हार्ड नहीं होता है। मैंने इसमें एक फ्लावर इसी टेक्निक से बनाया है। मैं आ, उसके लिए सॉरी फील करती हूँ कि मैं रिकॉर्ड करना उसको भूल गई। सो इस तरह से भी आप वर्क कर सकते हैं और ये भी बहुत अच्छा सा तरीका है। अगर आपको कोई परेशानी आती है, कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे ना कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। मैं सबकी क्वेरीज़ है ना वो सॉल्व करती हूँ, सबको मैं रिप्लाई करती हूँ और आप सभी मेरे लिए बहुत ख़ास हैं। आप लोग मेरी यूट्यूब फैमिली है और मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए हमेशा हमेशा। सो ये देखिए, ये जो हमने फोल्डिंग इफ़ेक्ट्स दिए थे ना, कुछ और मैं फोल्डिंग इफ़ेक्ट्स इसमें दूंगी। जो जो पेटल्स मुझे लग रहा है ज़्यादा बड़ी लग रही हैं वहाँ पर मैं इनको फोल्डिंग इफ़ेक्ट्स के साथ कवर कर दूंगी और ये बहुत ज़्यादा ही खूबसूरत लगेगा जब कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से हम जो है ना इसका वर्क कर रहे हैं। और ये देखिए, ये सिंपली वाइट कलर है और कुछ भी नहीं है, फोल्डिंग इफ़ेक्ट में कोई भी मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है। सो ये देखिए, इस तरह से आपको जहाँ दिल करे, जिस भी पैटर्न में दिल करे वहाँ पर आप ये फोल्डिंग इफ़ेक्ट दे सकते हैं। और नीचे तो डार्क कलर है ही। तो ये हुआ हमारा एक रोज़ कंप्लीट। तो अभी इसमें एक रोज़ और बनाया है और कुछ बर्ड बनाई है, वो आप देखेंगे और बताइएगा मुझे ज़रूर से ज़रूर कि कैसा लगा ये वर्क और ये kurti बनने के बाद कैसी लगेगी। आप लोग मुझे बताइए, अच्छी लगेगी या बुरी लगेगी ये तो बाद की बात है, लेकिन आप लोगों की इमेजिनेशन, आप लोगों का प्यार है, इतने दिन से मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो आप लोग इजीली बता सकते हैं कि इसका लुक कैसा होने वाला है। सो ये मैं यूज़ कर रही हूँ मेरा थ्री डी आउटलाइनर और देखिए थ्री डी आउटलाइनर से करने के बाद तो लुक ही अलग से निकल कर आती है। और अब आप देख रहे हैं कि ये जो kurti है, देखिए अब ये फ्लावर्स हमारे कंप्लीट हुए हैं और अभी कुछ स्पेस खाली है, वहाँ मैं बाद में करूँगी। सो वीडियो अगर आपको पसंद आई है ना फ्रेंड्स तो बहुत सारा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और साथ ही साथ और भी वीडियोस वॉच कीजिए। फ्रेश रोज़ की वीडियो देखनी है तो लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिए और थ्री डी रोज़ की वीडियो देखनी है तो राइट साइड में क्लिक कीजिए।